Hello friends, welcome my YouTube channel. तो जैसे कि दोस्तों आप सभी को मालूम होगा, अभी हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारत की यात्रा की है। तो उनसे संबंधित जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, तो उन सभी को हम आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो इसलिए वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक ध्यान से देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप कितने दिनों की यात्रा पर भारत आए थे? तो देखिए आप सभी को मालूम होगा, तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, दो दिनों की यात्रा पर। अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप दो दिनों की यात्रा पर भारत आए थे, 24 फरवरी से 25 फरवरी तक, मात्र 36 घंटे के लिए। तो आपको याद रखना है। और देखिए इनके साथ इनकी पत्नी और इनकी बेटी भी आई थी। इनकी पत्नी का नाम है मेलानिया ट्रंप और इनकी बेटी का नाम है इवांका ट्रंप। तो आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम कहाँ पर हुआ था? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मोटेरा स्टेडियम अहमदाबाद में। तो देखिए 24 फरवरी 2020 को अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के लिए कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसका नाम है नमस्ते ट्रंप। और ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में। तो आपको याद रखना है। और देखिए ये जो कार्यक्रम था इसमें लाखों लोग मौजूद थे और इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 21 मिनट का भाषण दिया था और राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने 27 मिनट का भाषण दिया था। तो आपको याद रखना है, नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम कहाँ पर हुआ था? मोटेरा स्टेडियम अहमदाबाद में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पर बना है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अहमदाबाद में। गुजरात राज्य के अहमदाबाद में विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बना है, जिसका नाम है मोटेरा स्टेडियम। इस स्टेडियम में करीब एक लाख दस हज़ार लोग एक साथ मैच देख सकते हैं और ये स्टेडियम तिरसठ एकड़ ज़मीन में फैला है। तो आपको याद रखना है। और मैं आपको बता दूं, देखिए अभी तक विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम ऑस्ट्रेलिया का मेलबर्न स्टेडियम था, जिसमें दर्शक क्षमता करीब एक लाख थी। लेकिन अब विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम हो गया है अहमदाबाद में स्थित मोटेरा स्टेडियम। तो आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सरदार पटेल स्टेडियम, यानी कि मोटेरा स्टेडियम। देखिए ये जो सरदार पटेल स्टेडियम है ये गुजरात राज्य के अहमदाबाद शहर के मोटेरा नामक स्थान पर स्थित है, इसलिए सरदार पटेल स्टेडियम को ही मोटेरा स्टेडियम कहा जाता है। तो आपको दोनों नाम याद रखने हैं, नाम अलग है लेकिन स्टेडियम एक ही है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये जो स्टेडियम है सरदार पटेल स्टेडियम यानी कि मोटेरा स्टेडियम, इसकी स्थापना यानी कि इसका निर्माण उन्नीस सौ बयासी में किया गया था। ये स्टेडियम उन्नीस सौ बयासी में बनाया गया था, लेकिन 2014 में इस स्टेडियम को बंद करके इसका दोबारा से पुनर्निर्माण शुरू किया गया था और अब फरवरी 2020 में इसका निर्माण पूरा हो चुका है। तो अभी विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बन गया है। तो आपको याद रखना है। और देखिए इसके निर्माण में करीब लगभग 700 से 750 करोड़ रुपए की लागत आई है। तो आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
25 फरवरी 2020 को गार्ड ऑफ ऑनर किसे दिया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा डोनाल्ड ट्रंप को। तो देखिए 25 फरवरी 2020 को अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। अब देखिए गार्ड ऑफ ऑनर क्या है, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ। देखिए गार्ड ऑफ ऑनर एक सम्मान है जो किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति के आगमन पर दिया जाता है। देखिए गार्ड ऑफ ऑनर में डोनाल्ड ट्रंप को राष्ट्रपति भवन में भारत की तीनों सेनाओं की टुकड़ी ने 21 तोपों की सलामी दी। तो आपको याद रखना है गार्ड ऑफ ऑनर किसे दिया गया, डोनाल्ड ट्रंप को। चलिए आगे देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, पीएम नरेंद्र मोदी और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के बीच द्विपक्षीय वार्ता कहाँ पर हुई? तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा हैदराबाद हाउस नई दिल्ली में। तो देखिए 25 फरवरी 2020 को पीएम नरेंद्र मोदी और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के बीच एक द्विपक्षीय वार्ता हुई कहाँ पर? नई दिल्ली के हैदराबाद हाउस में। तो आपको याद रखना है। और देखिए इस वार्ता में जो भी यहाँ पर समझौते किए गए, जो भी डील की गई, वो मैं आपको बता देता हूँ जो कि महत्वपूर्ण है। देखिए इसमें जो सबसे बड़ा समझौता यानी कि डील शामिल है सैन्य क्षेत्र में। सैन्य क्षेत्र में भारत अमेरिका के बीच तीन अरब डॉलर की रक्षा डील की गई है, जिसमें कि चौबीस M H sixty Romeo helicopter की डील शामिल है और छः H sixty four E Apache helicopter भी शामिल है। जो यहाँ पर डील की गई है सैन्य क्षेत्र में यानी कि रक्षा के क्षेत्र में, तो इसमें अमेरिका भारत को चौबीस M H sixty Romeo helicopter और छः एच चौंसठ ई अपाचे हेलीकॉप्टर भारत को देगा। तो आपको याद रखना है। और इसके बाद जो सबसे बड़ी डील है ऊर्जा के क्षेत्र में एक यहाँ पर सबसे बड़ी डील की गई है। और उसके बाद इस्लामिक आतंक पर साझा जंग का संकल्प भी किया गया है, यानी कि अगर कोई इस्लामिक आतंकवाद होता है तो भारत और अमेरिका उसके खिलाफ हमेशा खड़े रहेंगे। तो आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप यात्रा के दौरान सर्वप्रथम कहाँ पर गए थे? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा साबरमती आश्रम अहमदाबाद में। तो देखिए 24 फरवरी को डोनाल्ड ट्रंप और इनकी पत्नी सर्वप्रथम अहमदाबाद के सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से उतरकर महात्मा गांधी जी के साबरमती आश्रम गए थे। तो आपको भी याद रखना है। और वहाँ पर जाकर इन दोनों ने महात्मा गांधी जी का चरखा भी चलाया था। चलिए आगे देखते हैं। सत्याग्रह आश्रम यानी कि साबरमती आश्रम की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जितने भी क्वेश्चन मैं आपको अलग से करवा रहा हूँ तो ये भी current से संबंधित हैं, क्योंकि अमेरिका के राष्ट्रपति इन सभी जगहों पर घूमे थे, तो इसलिए ये क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं और एग्जाम में इसी प्रकार से क्वेश्चन देखने को भी मिलते हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 1915 में। 1915 में महात्मा गांधी जी ने अहमदाबाद के कोचरब नामक स्थान पर सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की थी। तो आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए 1917 में ये जो आश्रम था सत्याग्रह आश्रम, इसे साबरमती नदी के किनारे पर स्थानांतरित किया गया था। तब से सत्याग्रह आश्रम को साबरमती आश्रम कहा जाने लगा। तो आपको याद रखना है, सत्याग्रह आश्रम की स्थापना तो 1915 में हुई थी, लेकिन 1917 से इसे साबरमती आश्रम कहा जाने लगा था। तो आप याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। साबरमती आश्रम किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, साबरमती नदी पर। साबरमती आश्रम अहमदाबाद के समीप साबरमती नदी पर किनारे ही स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आगरा में ताजमहल का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था? अब देखिए ये क्वेश्चन भी मैं आपको इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उनकी पत्नी दोनों ताजमहल देखने भी गए थे, तो इसलिए ये क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, शाहजहां ने। अब देखिए ये जो ताजमहल है ये उत्तर प्रदेश के आगरा में स्थित विश्व धरोहर मकबरा है, जिसे मुगल शासक शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज की याद में बनवाया था। तो आपको याद रखना है। और देखिए इस ताजमहल में शाहजहां और मुमताज की कब्रें हैं, तो आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो देखिए काफ़ी आसान क्वेश्चन है, अगर आपको पता है तो आप इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यमुना नदी। ताजमहल यमुना नदी के किनारे पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ताजमहल के निर्माण का वास्तुकार कौन था? तो देखिए अब बात करें ताजमहल का वास्तुकार कौन था, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ए एवं बी दोनों, यानी कि उस्ताद अहमद लाहौरी और उस्ताद ईसा, ये दोनों ही ताजमहल के वास्तुकार थे। लेकिन जो सर्वाधिक मान्यता यहाँ पर दी जाती है, ताजमहल का वास्तुकार माना जाता है उस्ताद अहमद ला, लाहौरी को माना जाता है। लेकिन आपको दोनों नाम याद रखने हैं। अगर आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको इन दोनों में से एक ही ऑप्शन मिलेगा, या तो उस्ताद अहमद लाहौरी मिलेगा या उस्ताद ईसा मिलेगा। तो आपको दोनों नाम याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। महात्मा गांधी जी की समाधि स्थल यानी कि स्मारक कहाँ पर है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, राजघाट। तो देखिए 25 फरवरी 2020 को अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उनकी पत्नी महात्मा गांधी जी के जो समाधि स्थल यानी कि स्मारक है राजघाट, तो वहाँ पर गए थे और वहाँ पर जाकर उन्होंने महात्मा गांधी जी को श्रद्धांजलि दी थी। तो आपको याद रखना है महात्मा गांधी जी का स्मारक स्थल कहाँ पर है? राजघाट। राजघाट दिल्ली में यमुना नदी के किनारे स्थित है। और यहाँ पर हम बात करें शांतिवन की, शांतिवन में किसका स्मारक है यानी किसकी समाधि स्थल है? तो शांतिवन में जवाहरलाल नेहरू की समाधि स्थल है और विजय घाट में लाल बहादुर शास्त्री की और शक्ति स्थल में इंदिरा गांधी की। तो आपको सारे पॉइंट याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
डोनाल्ड ट्रंप की पत्नी मेलानिया ट्रंप कहाँ के स्कूल में पहुंची थी? तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दिल्ली के। तो देखिए डोनाल्ड ट्रंप की पत्नी मेलानिया ट्रंप इस यात्रा के दौरान 25 फरवरी को दिल्ली के एक सरकारी स्कूल में पहुंची, सर्वोदय सीनियर सेकेंडरी स्कूल में, और वहां जाकर उन्होंने बच्चों के साथ हैप्पीनेस क्लास में हिस्सा लिया था। तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टाइगर ट्रंप सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच किया गया? तो देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अमेरिका। भारत और अमेरिका की सेनाओं के बीच पहली बार संयुक्त सैन्य अभ्यास टाइगर ट्रंप नवंबर 2019 में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम और कोकीनाडा में। देखिए इस सैन्य अभ्यास का उद्देश्य है दोनों देश की सेनाओं के बीच तालमेल बनाए रखना और मानवीय सहायता और आपदा राहत पर मदद पहुंचाने के लिए किया गया था। और देखिए इससे पहले अक्टूबर 2019 में भी भारत और अमेरिका के बीच एक सैन्य अभ्यास किया गया था जिसका नाम था वज्र प्रहार। तो आपको दोनों नाम याद रखने हैं, टाइगर ट्रंप और वज्र प्रहार भारत और अमेरिका के बीच किए गए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना।